Welcome to Gattani Kabz Clinic. साथियों, आज हम जानेंगे जीकेसी डाइट चार्ट, यानी आपको रोज क्या खाना है, क्या पीना है, आपकी Kabz की समस्या को नेचुरली ठीक करने के लिए। Kabz का एक महत्वपूर्ण कारण है आपके भोजन का सही पाचन नहीं हो पाना। तो यह समझना बहुत ही जरूरी है कि Kabz का सीधा रिश्ता आपके भोजन यानी आहार से है। यदि सही खाना सही समय पर और सही तरीके से खाया जाएगा तभी उस खाने का सही पाचन होगा और तभी आप चैन से शौच भी जा पाएंगे और चैन की नींद भी सो पाएंगे। हमारे इस जीकेसी डाइट चार्ट में है वो खास Kabz निवारक भोजन पदार्थ जिन्हें आपको अपने रोज के आहार का हिस्सा बनाना है और अपनी रुचि के अनुसार बदलते रहना है। यदि हमारे भोजन में फाइबर्स यानी रफेज या भूसी की मात्रा अधिक होती है तो ये फाइबर्स पानी सोख लेते हैं और अपने साथ अधिक पानी को आंतों में खींच लेते हैं। इससे हमारे मल में सॉफ्टनेस यानी नरमी आ जाती है, मल मुलायम हो जाता है और हमारी आंतें उसे आराम से धक्का लगाकर बाहर की ओर फेंक देती है बिना जोर लगाए। जीकेसी डाइट चार्ट में सभी भोजन पदार्थ इस बात को ध्यान में रखकर चुने गए हैं। तो भोजन पदार्थों की ओर बढ़ने से पहले हम जानेंगे तरल पदार्थ यानी लिक्विड्स के बारे में। आपको दिन भर में कम से कम दो से तीन लीटर तरल पदार्थ पीने हैं, जिसकी शुरुआत आपको सुबह उठते ही तीन गिलास गुनगुना पानी पीने से करनी है और फिर दिन भर में अन्य तरल पदार्थ पीते रहने हैं, जैसे कि छाछ, दही, दूध, नारियल पानी, नींबू पानी, आंवला पानी आदि। अब आगे बढ़ते हैं भोजन पदार्थों की ओर। तो सबसे पहले अनाज की बात करते हैं। आप जिस भी अनाज जैसे कि गेहूं, बाजरा आदि की रोटी बनाएं, वो आटा मोटा होना चाहिए, मैदा या पतला आटा नहीं, क्योंकि मोटे आटे में फाइबर्स यानी रफेज की मात्रा ज्यादा होती है। आप अलग अलग तरह से होल ग्रेन्स खा सकते हैं, जैसे कि थुली या दलिया बना के, बाजरा, जौ या गेहूं का खींच बना के, गुड़ की लपसी बनाकर। ओट्स खासकर Kabz में मददगार होते हैं। यदि दालों की बात करें तो आपको दो महत्वपूर्ण बदलाव करने होंगे। पहला, आप जो भी दाल खाएं जैसे कि मसूर दाल, मूंग दाल, तुअर दाल, उन्हें छिलके सहित खाएं, क्योंकि छिलके में फाइबर होता है। साथ ही तेल या घी का इस्तेमाल भी कम करें, क्योंकि फैट यानी वसा को पचाना कठिन होता है और Kabz बढ़ सकती है।
यदि सब्जियों की बात करें तो हरे पत्ते वाली सभी सब्जियां ज्यादा से ज्यादा खाएं, क्योंकि फिर से उनमें फाइबर ज्यादा होता है। सब्जियों में भी तेल या घी का प्रयोग कम करें। Kabz में फायदेमंद सब्जियां हैं पत्ता गोभी, लौकी, पालक, मेथी, ककड़ी, तरोई, टिंसी, टिंडोरी, कद्दू, करेला, फली, शकरकंद। यदि आलू खाना हो तो छिलका सहित। सब्जियों को आप मिक्स वेज की तरह यानी भाजी बनाकर आटे वाले ब्रेड के साथ खा सकते हैं। अब बढ़ते हैं सलाद की ओर, जैसे कि टमाटर, पत्ता गोभी, प्याज, गाजर, ककड़ी, खीरा फाइबर से भरपूर होती हैं और Kabz में असरदार होती हैं। इसी तरह फलों में खासकर पपीता, अमरूद, तरबूज, संतरा, मौसम्बी, नाशपाती, खरबूजा Kabz में बहुत फायदेमंद है। आलू बुखारा सादे रूप में या सूखे हुए रूप में दोनों ही तरह से Kabz निवारक होता है। ध्यान रहे, सलाद, सब्जियां एवं फल अच्छे से धोकर खाएं और इन्हें मिलाकर आपको रोज करीब पौन से एक किलो खाना है, तभी ये आपकी Kabz में असरदार हो पाएंगे। तो साथियों, अभी हमने जाना कि Kabz में क्या क्या और कैसे कैसे खाना है, पर यह भी जानना उतना ही जरूरी है कि Kabz में क्या नहीं खाना है। हम्म ये कुछ लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है, क्योंकि बहुत सी लजीज और टेस्टी चीजें Kabz को बढ़ाती है, जैसे कि सभी तली हुई चीजें यानी चिप्स, पकौड़ियां, मैदा या पतले आटे की रोटियां, pasta, Maggi, chowmein, Chinese items, pizza, मिठाइयां या चॉकलेट, ज्यादा वसा यानी फैट वाली चीजें जैसे चीज, बटर, कच्चा केला, अंडे का पीला हिस्सा, nonveg food, cake, pastries, cold drinks, fruit juices. तो इन चीजों को आपको कम से कम खाना है यदि आप वास्तव में Kabz मुक्त होना चाहते हैं तो। हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि इस डाइट चार्ट को ईमानदारी से फॉलो करने पर आपकी Kabz कुछ ही हफ्तों में घटने लगेगी और धीरे धीरे पूरी तरह आप Kabz मुक्त हो जाएंगे। धन्यवाद।